नमस्कार, मैं हूँ मनीष कुमार और आप देख रहे हैं AAPKI AAWAZ न्यूज़। आज बिहार दिवस के मौके पर इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है कांग्रेस के मुखर नेता आदित्य पासवान। आदित्य पासवान जी, AAPKI AAWAZ न्यूज़ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले बिहार दिवस के अवसर पर आप अपने बिहार की जनता को क्या शुभकामना देना चाहेंगे?
सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने मुझे मौका दिया आपके चैनल पे आकर के बोलने का। और मैं इस बिहार दिवस पे पूरे बिहार की जनता को, अपने भाइयों को, अपने मित्रों को शुभकामना देना चाहूँगा कि आप आगे बढ़ें, बिहार आगे बढ़े, यही हमारा पूरे बिहार के लिए संदेश है।
आज बिहार को एक पिछड़े राज्य के रूप में गिना जाता है, जबकि बिहार को अस्तित्व में आए हुए काफ़ी समय हो चुका है। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या कुछ परिस्थिति रहेगी? आज भी हम लोग अगड़ी श्रेणी में आने के बजाय पिछड़े राज्य में गिने जाते हैं, विशेष पैकेज का दर्जा मांग रहे हैं। क्या हम लोग आगे नहीं हो सकते थे? क्या कुछ समझ में आता है, क्या वजह रही इसकी?
अब चूँकि आज बिहार बिहार दिवस का मौका है और आपने ऐसा प्रश्न पूछ लिया, आज के दिन ये बोलना नहीं चाहिए, लेकिन चूँकि बिहार हमारा बिहार, हमारा प्यार, प्यारा बिहार ऐसी स्थिति में है कि बिना बोले हम रुक नहीं सकते हैं अपने आप को। आज देखिए सौ सौ वर्ष हो गए बंगाल से बिहार को अलग हुए हुए, आज बिहार दिवस मनाया जा रहा है। इसकी शुभकामना मैं दिल से सारे बिहारियों को देना चाहता हूँ, लेकिन क्या हमें ये सोचना चाहिए सारे बिहारियों को, आपको, मुझे, कि क्या सही में ये बिहार दिवस एक सक्सेसफुल चीज़ है? क्योंकि आज जो हम कहे देखे सुने जाते हैं पूरे देश में, बिहार एक पिछड़ा पिछड़ा राज्य के श्रेणी में आता है, जैसा कि आपने बताया। क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि हम बिहार में जो संसाधन हमें मिले उसका उपयोग हम ठीक से नहीं कर पाए। अभी देखिए पिछले तीस वर्षों में, तीस चालीस वर्षों में जो शासन जो लोग करते आ रहे हैं वो उस, उस संसाधनों का प्रॉपर तरीके से उपयोग नहीं हो पाया। खनिज संपदा हमारे पास थी, बिहार, जब बिहार और झारखंड एक हुआ करता था, खनिज संपदा चली गई आपको झारखंड में। उस वक्त भी खनिज संपदा, अब कोयला यहाँ है, पावर प्लांट लग रहा है महाराष्ट्र में, खनिज आयरन ओर यहाँ है, पावर प्लांट लग रहा है आपको गुजरात में। तो ये कहाँ थे उस वक्त हम लोग? उस वक्त भी हम लोग नहीं कर पाए। फिर झारखंड अलग हो गया, उसके बाद बिहार के पास क्या बचा? नदियाँ बची और हम ज़मीन बचा। तो एक प्राकृतिक वरदान मिला बिहार को, और आज से नहीं, ये प्राकृतिक वरदान बहुत सालों से मिला हुआ है कि हमारे पास गंगा जैसी नदी है, सोन जैसी नदी है, कमला बलान है, कोशी है, जिसका हम लोग प्रॉपर तरीके से उपयोग नहीं कर पा रहे हैं। अगर प्रॉपर तरीके से इन नदियों का उपयोग कर पाएँ, इसकी पानी का उपयोग कर पाएँ, तो बिहार, बिहार अकेले पूरे देश को उपजा करके खिला सकता है। लेकिन नहीं, आज हम कहाँ हैं देख लीजिए आप।
फ़ूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को अगर हम देखें तो उसमें बिल्कुल पीछे हम हैं, वो हम नहीं कर पाए। क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि हमारे पास, हमने देखे हैं कि राजनीतिक इच्छा शक्ति नहीं रही है। तो हम मतलब एज अ बिहारी मुझे ये बोलने में बड़ा अफसोस लगता है, लेकिन सच्चाई यही है कि हम बालू पर आके सीमित सीमित होकर रह गए हैं। अब उसके बाद अगर चलें आप नदियों को छोड़ दें, जो नदियों से अगर हम लोग उसका ज़मीन जो हमारी इतनी फर्टाइल है उसका यूसेज करते तो हम एक फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का बहुत बड़ा उद्योग बिहार बन सकता था पूरे देश में, लेकिन वो नहीं हुआ। उसके बाद हम पर्यटन की ओर चलते हैं। पर्यटन में अगर आप बताइए कि अगर तीर्थंकर महावीर की धरती वैशाली जो है, अगर वो गुजरात में होता तो वो क्या हाल उसका होता। गुरु गोविंद सिंह, वो धरती अगर किसी पंजाब के गाँव में होता तो कहाँ कहाँ रहता, कहाँ रहता सोचिए।
हमारे बिहार के गौरव है।
लेकिन आज हम क्या उसका उपयोग कर पाए? क्या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे उस पर्यटन को डेवलप कर पाए? भगवान बुद्ध की धरती हो क्या हम अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है आते हैं लोग वहाँ पे, लेकिन क्या जिस तरह से उसका उपयोग होना चाहिए था, जिस तरह से उसको डेवलप करना चाहिए था, हम कर पाए? नहीं कर पाए। तो पर्यटन में भी हम पीछे हो गए। इसका कारण क्या है? हम पर्यटन को और फूड प्रोसेसिंग और फार्मिंग को एक बढ़ावा दे करके बिहार के बेरोजगार युवाओं को उसमें लगाते और बेरोजगारी दूर कर सकते थे। अब बताइए, इन सब चीज़ों के कारण पिछले दो साल में श्रम विभाग का पोर्टल में आया है कि 80 लाख बच्चे बेरोजगार यहाँ पे हैं। तो जब बिहार की आबादी 12 करोड़ के आसपास की है, तो अब उसको देखिए 12 करोड़ में अगर बच्चों को, महिलाओं को और बूढ़ों को निकाल दिया जाए तो आप देखिए कितना प्रतिशत बिहार में बेरोजगार है। बीस पच्चीस, बीस से पच्चीस प्रतिशत लोग बिहार में बेरोजगार हो जाएँगे। तो अब कहाँ पे हैं आप? बिहार दिवस मना रहे हैं, अखबारों में रोज चमका रहे हैं कि बिहार में ये डेवलपमेंट हो रहा है, वो डेवलपमेंट हो रहा है, लेकिन धरातल पे हमें कहाँ दिख रहा है? धरातल पे कहाँ है वो विकास? क्यों बेरोजगारी है? क्यों उद्योग नहीं है यहाँ पे? उसका कारण तो होना चाहिए। पंद्रह साल से आप सत्ता में है माननीय मुख्यमंत्री जी, तो अब ये मतलब बड़ा अफसोस लगता है। और मुख्यमंत्री जी को सिर्फ एक चीज़ दिखता है, शराब। आज पूरा देश देख रहा है, क्या पूरा बिहार शराबी है? आप बिहारियों को शराबी की संज्ञा दे दिए हैं आज। पूरा बिहार शराबी है क्या? सिर्फ शराब की बात कर रहे हैं। और उसमें इतने लोगों की मृत्यु हो गई, उसके बाद भी मौन धारण करके लगता है कि मुख्यमंत्री जी को अब जो हेल्पलाइन होता है ना गुमशुदा की तलाश तलाश करने वाला, उसमें डालना पड़ेगा उनके बारे में कि कहाँ है मुख्यमंत्री जी, आइए और कुछ बोलिए। ये मतलब शराबबंदी किस किस लिए, किसके लिए ये जिद है? ठीक है, शराब खराब चीज़ है, अच्छी नहीं है, लेकिन अगर मान लीजिए कोई पिया, जहरीली शराब से पिया, एक तो शराब अगर शराबबंदी है तो आना नहीं चाहिए, आ रहा है मतलब कि आपकी पुलिस प्रशासन उसमें मिली हुई है, तो मिली हुई है तो इसका दोषी कौन है? आम जनता तो नहीं है। जो पी रहा है वो पी रहा है, उसमें जहरीली शराब से, अब माननीय मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि जहरीली शराब से पहले भी मौत होती थी, होती होगी बिल्कुल, उसमें कोई दो मत नहीं है, बिल्कुल पहले हुई भी होगी, लेकिन उसका मतलब ये नहीं ना है कि पहले होती थी तो आज भी होगी। आपका प्रशासन क्या कर रहा है, क्यों नहीं आप उसको रोक लगा रहे हैं? आज बताइए, होली के समय बत्तीस लोग मर गए, अब वो बत्तीस घरों का चिराग चला गया या पिता चला गया या बेटा चला गया, क्या कौन देखने वाला होगा?
लेकिन यहाँ पे हम आपको रोकना चाहेंगे, ये बत्तीस लोग मारे गए, इसके बारे में तो प्रशासन कहता है कि उनकी जहरीली शराब पीने से मौत ही नहीं हुई, उनकी बीमारियों से या अन्य वजहों से मौत हुई। क्या कहेंगे इस पर?
प्रशासन तो कल कहा कि बारिश तेज हो गई उससे लोग मर गए, उसका कोई जवाब है क्या? पोस्टमार्टम कराइए, सच्चाई पता चल जाएगा। क्यों नहीं सरकार ने पोस्टमार्टम कराया उसका? सरकार को पोस्टमार्टम कराना चाहिए ना। अगर किसी चीज़ में कोई डाउट है, लोग उस पर सवाल खड़ा कर रहे हैं, आप पोस्टमार्टम करके रिपोर्ट को पब्लिक करिए। आप शराबबंदी basically it is a complete failure and it is turning out to be a disaster. तो क्यों उसको क्यों आप कर रहे हैं? नहीं करना चाहिए ना। और मुख्यमंत्री जी मौन धारण करके बैठे हुए हैं, मतलब ये किस तरह से बिहार चला रहे हैं, ये मतलब हमारी समझ से बाहर है ये। क्यों? मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूं माननीय मुख्यमंत्री जी से कि आखिर जो लोग मर रहे हैं अब उनका क्या होगा, उनके परिवार का क्या होगा? अगर आपको शराबबंदी करनी थी तो आपको शराबबंदी में आपको डी एडिक्शन सेंटर खोलना चाहिए था। मान लीजिए कोई शराब के कारण या किसी को, कोई अगर पुलिस प्रशासन उसको पकड़ रहा है तो उसको डी एडिक्शन सेंटर में रखिए, उसकी शराब की आदत को दूर कराएं, तब शराबबंदी आपका सफल होता। तो यहाँ तो आप पुलिस को और एम्पावर कर रहे हैं पैसा कमाने के लिए। अब नया नियम आया है कि आप पहली बार पकड़ाएंगे तो फाइन देकर छूट जाएंगे। तो आप जानते हैं कि बिहार की पुलिस वो कैसे क्या करेगी, उसमें मुझे उसमें बोलने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, है ना। तो शराबबंदी का ये तरीका जो इम्प्लीमेंटेशन है वो गलत तरीका है। अगर मुख्यमंत्री जी को शराबबंदी करना था तो अभी भी वो देर नहीं हुआ है। डी एडिक्शन सेंटर्स हर जगह खोलें, जो शराब की जिसको आदत है उसको डी डी एडिक्शन सेंटर में दें, उसकी, उसके, उसकी फैमिली को उतने टाइम के लिए सपोर्ट करें ताकि वो उसका, अगर वो फैमिली का मुखिया है या जो भी उस फैमिली का है जो डी एडिक्शन सेंटर में उतने दिन तक रहे, उसके परिवार को दिक्कत ना आए, तो सरकार का नाम भी होगा यहाँ पे और शराबबंदी सफलता की तरफ जाएगी। ये क्या है, शराबबंदी के नाम पे शराबबंदी, शराब बिक रहा है, जहरीली शराब आ रही है, लोग मर रहे हैं, तो शराबबंदी कहाँ सफल हुआ है?
अभी लगातार सोशल मीडिया पे वायरल भी हो रहा है, बारह सौ में फुल और छः सौ में हाफ।
अब अगर सच्चाई होगी तभी तो सोशल मीडिया पे आ रहा है वो, है कि नहीं? अगर वो उसमें सच्चाई होगी तभी तो उसके बारह सौ में या छः सौ में क्या है जो भी है, अगर सच्चाई, क्योंकि शराब पकड़ा जा रहा है, कैसे पकड़ा जा रहा है? शराब आ रही है तब तो पकड़ा जा रहा है ना।
हाँ बिल्कुल।
शराब अगर आ रही है तभी तो पकड़ा जा रहा है। कोई पुलिस प्रशासन या कोई आदमी तो वहाँ आप खुद को अरेस्ट करवाने के लिए शराब तो रखता नहीं होगा। तो ये सिंपल सा बात है, ये बिल्कुल मिली भगत है। दस जगह दस बार शराब आई, एक बार पकड़वा दिया, दिखा दिया गया कि शराबबंदी में हम एक्शन भी ले रहे हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि it's a failure, it's a complete failure. और इसमें पूरा पूरी तरह से सरकार के लोग इसमें मिले हुए हैं शराबबंदी को असफल करने के लिए। मेरी, मेरी तो मैं, मेरी मुख्यमंत्री जी से आपके माध्यम से ये आ, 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 गुजारिश है कि अगर आप शराबबंदी को सफल करना चाहते हैं तो सबसे पहला चीज़ है कि जगह जगह, जैसे मैंने बताया आपको कि डी एडिक्शन सेंटर्स ज़रूर खुलवाएं, उसको डी एडिक्ट करें, तब शराबबंदी आपका सफल होगा। किसी को अगर आदत लगा हुआ है, उसको अचानक से बोलेंगे आप छोड़ने के लिए तो वो गलत की तरफ जाएगा। और दूसरी बात, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये चीज़ है कि सरकार को हम लोगों ने वोट क्यों दिया है, जनता ने वोट क्यों दिया है? सरकार को मूलभूत सुविधाओं को प्रोवाइड कराने के लिए जनता ने वोट दिया है। सरकार किसी के पर्सनल स्पेस में नहीं घुस सकती है। पहले तो ये शराबबंदी होनी नहीं चाहिए थी, ये पर्सनल मैटर होता है। अब मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि कुछ काबिल लोग अंड-बंड बोलता है, मतलब सच्चाई बोलने का मुख्यमंत्री जी कहें कि अंड-बंड बोलता है तो ठीक है, हम बोलेंगे, जो सच है वो तो बोलेंगे वो। तो आप पर्सनल, एक तो आप पर्सनल स्पेस में घुस रहे हैं हमारे। इससे देखिए अब इससे कितने एलाइड चीज़ें जुड़ी हुई हैं। शराबबंदी से राजस्व गया, यहाँ के टूरिज्म इंडस्ट्रीज गए, यहाँ पे जितने भी कॉर्पोरेट फंक्शंस होते थे आज बगल के प्रदेशों में चले गए, चाहे वो झारखंड हो जाए, चाहे वो उत्तर प्रदेश हो गए। दूसरा दूसरा ये है कि जगह जगह घूम के माननीय इंडस्ट्रीज मिनिस्टर शहनवाज हुसैन जी अभी सिलीगुड़ी में उन्होंने किया था, कॉन्क्लेव किया था इंडस, यहाँ इंडस्ट्रीज को इन्वाइट करने के लिए। तो आप बताइए मुझे कि कोई, कोई भी व्यक्ति, कोई भी इंडस्ट्रियलिस्ट 100 करोड़ 200 करोड़ रुपए लगा करके इंडस्ट्रीज लगाएगा और इंडस्ट्री लगाने के लिए अगर वो 10 दिन यहाँ पे उसको बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट है तो ज़रूर आके 10 दिन रहेगा उसको मैप करने के लिए यहाँ पे। और उस मैपिंग के दौरान किसी शाम उसको मन करेगा कि मैं अपने आप को अनवाइंड करूँ, कहीं बाहर जाऊँ, एंजॉय करूँ, रिलैक्स करूँ, तो यहाँ कर सकता है क्या? बड़े बड़े कॉर्पोरेट फंक्शंस होते हैं बाहर में, कॉर्पोरेट जायंट्स वहाँ पे कॉकटेल पार्टीज होते हैं, क्या वो सारे शराबी लोग हैं?
लेकिन मुख्यमंत्री जी का स्पष्ट कहना है कि जिनको शराब पीनी है वो बिहार नहीं आए।
हाँ, तो नहीं आएगा इंडस्ट्री यहाँ पे, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं होगा। कितना भी ये ढोल बजाते रहे, पिछले, पिछले 10 साल से ढोल बजा रहे हैं ना कि बाहर हम हमेशा जा, कभी मुंबई जाते हैं, अभी सुशील मोदी जी यूएई गए थे, अभी शहनवाज हुसैन जी सिलीगुड़ी गए, कहाँ इन्वेस्टमेंट आ रहा है बताइए ना आप? पिछले 10 वर्षों में कहाँ इन्वेस्टमेंट आ रहा है? आप प्रोग्राम्स तो बाहर कर रहे हैं हमेशा, दिल्ली कर रहे हैं, बॉम्बे कर रहे हैं, सिलीगुड़ी किया आपने, यूएई तक में किया, कहाँ इन्वेस्टमेंट है? धरातल में इन्वेस्टमेंट है, आपके बगल में बियाडा यहाँ पे है, जाके देखिए बियाडा का क्या हाल है यहाँ पे, उसकी जहाँ जहाँ सड़कें ठीक नहीं हैं, इंडस्ट्रीज तो है नहीं वहाँ पे, सब सब प्राइवेट ओनर्स को वहाँ दे दिया गया, मॉल्स बन गए हैं वहाँ पे, स्कूल्स बन गए हैं वहाँ पे, तो वो क्या वहाँ पे क्या बेरोजगारी दूर होगी फिर तब? जब इंडस्ट्रीज आएगी नहीं यहाँ पे तो बेरोजगारी दूर कैसे होगी? आज बिहार दिवस पे ये मैं कह रहा हूँ, मुझे बड़ा अफसोस और शर्म आ रहा है, लेकिन सच्चाई यही है। जो चीज़ें का हम, जो चीज़ हमारे पास है उसका हम लोग प्रॉपर तरीके से यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। आज अगर हम प्रॉपर तरीके से नदियों को यूज़ करते, नदियों के पानी को यूज़ करते, जो फर्टाइल लैंड है उसको हम लोग यूज़ करते, ऑर्गेनिक फार्मिंग्स में यूज़ करते, तो आज बिहार कहाँ से कहाँ होता। लेकिन हम कहाँ पे आ गए? हर साल, साल दर साल नदियों के पानी को हम लोग रोक नहीं सकते हैं। बाढ़ आती है, जान माल का नुकसान होता है, करोड़ों करोड़ों लोग, करोड़ों करोड़ रुपए का नुकसान होता है, बांध बनता है, फिर से उसको टूटता है, फिर से दोबारा बांध बनता है, तो ये लूट मार चली आ रही है। और जब तक मुझे नहीं लगता है कि जब तक कि अब ये बदलाव जब तक नहीं होगा कुछ होना है। तो ये बिहार में अगर बिहार को अगर आगे जाना है तो आज बिहार दिवस के इस मौके पे मैं आपके माध्यम से पूरे बिहार के लोगों से कहना चाहता हूँ कि कृपया करके बदलाव लाइए, तभी बिहार में सही तरीके से आप बिहार दिवस मना पाएंगे। आप यही बात है। अब आप बताइए आप।
आदित्य जी, एक कुछ मुद्दे से अलग हटकर हम आपसे सवाल पूछना चाहेंगे कि इधर बीते कुछ समय से हम देख रहे हैं आप काफ़ी मुखर होकर सरकार की नीतियों और सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं, इसको क्या समझा जाए? आपके जो ये जो अभी तेवर नज़र आ रहे हैं, क्या आपको डर लगता है?
<laughs> देखिए, मैं पासवान जाति से आता हूँ और सदियों से हम लोग लोगों की रक्षा करते आए हैं और 100 परसेंट में कोई मिलावट नहीं है मेरे अंदर, 100 परसेंट प्योर पासवान हूँ मैं। और ये जो है ना, समाज की रक्षा करना, दलितों की रक्षा करना, वंचितों की रक्षा करना, ये सदियों से हम करते आए हैं और आगे भी करते आएँगे और हमारी आवाज़ को कोई दबा नहीं पाएगा, ये पक्का है। डरने की क्या बात है, हम समाज में सेवा करने के लिए आए हैं, अपने साथी, अपने भाई जो वंचित हैं, जो गरीब हैं, दलित हैं, उनकी रक्षा करने के लिए आए हैं, इससे डरने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद AAPKI AAWAZ से बात करने के लिए।
आपका ये बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे मौका दिया आज बिहार दिवस के अवसर पर, और मेरी शुभकामना है कि आपका चैनल सही में AAPKI AAWAZ, लोगों की आवाज़ बढ़ता चले, बनता चले।